बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, बट आपका वो कॉन्शियसनेस, आपका मार्केट पे कंट्रोल और आपका फॉर्मूले पे कंट्रोल बहुत ज्यादा जरूरी रहेगा। जैसे संदेश सर ने इमीडिएटली बता दिया कि मुझे कभी-कभी मैं ऐसे करूंगी, मैं थर्टी ट्वेंटी पे भी जाऊंगी, कभी मैं टेन फोर्टी थर्टी टेन पे भी आऊंगी वापस। तो मैं अपनी स्ट्रेटेजी खुद के हिसाब से बदलूंगी, बिकॉज मुझे पता है कि मार्केट में एग्जैक्टली चल क्या रहा है, उसके कैलकुलेशंस मेरे पास है। अब मैंने बता दिया वो पांच पॉइंट नहीं है, अभी आपके पास टेक्निकल भी रहेगा, टेक्निकल भी रहेगा आपके पास, फंडामेंटल्स भी रहेगा। तो जरूरी नहीं है कि आप एक ही चीज लेके चलो, आप उसके सौ पहलू लेके चलोगे तभी आपको बेनिफिट होगा। डन। नेक्स्ट स्टॉक कौन सा था? सीडीएसएल। तो बस अभी आपको देखते ही मुझे बताना है कि महंगा है या सस्ता है। अभी कैलकुलेशंस मत करिए, नजर गिरनी चाहिए और बताना चाहिए आपको मुझे सस्ता है महंगा है।
महंगा।
महंगा है, ठीक है। क्यों महंगा है, कितने से महंगा है? ऑलमोस्ट मेरे हिसाब से थाउजेंड रुपीज, नाइन हंड्रेड, एक अप्रोक्सीमेटली मैं देख के बता पा रही हूँ। अब कैलकुलेशंस करिए कितना महंगा मिल रहा है और इसे लेना चाहिए क्या। आपने किस हिसाब से पंकज सर इसे लिया है आपके लिस्ट में? कैसे निकाला कि आपने ये अच्छा स्टॉक है, किस हिसाब से ये अच्छा स्टॉक है? काय करूया माहिती, सिंपल निफ्टी के पचास शेयर ले लो और निफ्टी के पचास शेयर्स में सारे कैलकुलेशंस कर लो, और ऐसे स्टूडेंट्स ने किया हुआ है। अगर आप करना चाहते हो तो इस तरीके से आप ये फॉर्मूला क्लियर होने तक, मतलब आप मुझे बताओ आज आपने कितना, अ, पंकज सर ने तीन स्क्रिप्ट ली है और संदेश सर ने गुड फाइव स्क्रिप्ट ली है, स्नेहा ने ली नहीं है, सागर सर ने होमवर्क किया नहीं है, बट आज आपका कंसेप्ट तो क्लियर हुआ। और अगर आप सोचो कल पचास स्टॉक करोगे तो कितने अच्छे से कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। रट्टा मार मार के तो आपकी कहीं गलती की गुंजाइश ही नहीं होगी। जैसे मैं बिना देखे अभी मेरा फेवरेट कोई स्टॉक आप बोलो रिलायंस, अभी आप लोग देख के बता सकते हो क्या महंगा है सस्ता है? तीन चीजें देखनी है आपको महंगा है सस्ते के लिए बस।
महंगा है।
महंगा है, ओके फाइन गुड परफेक्ट। और कोई स्टॉक बताओ, और कोई? डीएलएफ। आपको स्टॉक के नाम पता होना चाहिए, अभी आप ट्रेडर बनने वाले हो। सस्ता महंगा फटाफट आंसर आना चाहिए।
महंगा। महंगा।
महंगा है, ठीक है। यस बैंक, आपके छोटे शेयर्स बड़े धमाके।
अब आएगा मजा, बताओ।
सस्ता है थोड़ा।
थोड़ा, ओके। महंगा मेरे हिसाब से twenty five twenty five. H D F C bank सस्ता है महंगा है?
महंगा है।
महंगा है। आ, धामपुर शुगर।
सस्ता है।
मजा आएगा खरीदने में, पैसा मिलेगा।
यस।
अब यहाँ पे मैंने कौन सा और कौन सा कैलकुलेशन लगाया होगा कि जब मैंने बोला कि मजा आएगा खरीदने में और सस, पैसा मिलेगा, यहाँ पे मैंने कौन सा टा- अ, मतलब लगाया है लॉजिक, याद करो। इक्विटी का ही लॉजिक है। जो इक्विटी में सबसे पहले मैंने आप लोगों को सिखाया वही लॉजिक मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ।